मालदीव की निलंबित मंत्री मरियम शिउना ने एक ट्वीट करते हुए भारतीय झंडे का मजाक बनाया था।
ये मालदीव्स की वही फॉर्मर मिनिस्टर मरियम शिउना है जिसे पीएम मोदी के बारे में डेरोगेटरी कमेंट्स करने पर सस्पेंड कर दिया गया था।
मरियम ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक तस्वीर पोस्ट की। इसमें भारतीय तिरंगे के एक हिस्से अशोक चक्र की एक बदली हुई तस्वीर थी, जिसमें भारत के राष्ट्रीय ध्वज को खराब रोशनी में दर्शाया गया।
जिसके बाद सोशल मीडिया में उनके खिलाफ काफी आक्रोश दिख रहा है।
भारत तो तुम्हारे हर घर में है, आटा, दाल, चावल, अंडा, प्याज, हर चीज तो भारत से ले रहे हो।
भारत के झंडे की डिसरिस्पेक्ट करते हुए जब उनको बहुत ज़्यादा हेट मिलना शुरू हुई, उन्होंने उस पोस्ट को डिलीट किया, माफ़ी मांगी, बोला कि अगर सेंटिमेंट्स हर्ट हुए हैं भारत के तो मैं माफ़ी चाहती हूँ, दोबारा मैं ख्याल रखूंगी कि मेरे कंटेंट से कहीं भारत के जज्बातों को ठेस ना पहुंचे, कहीं भारत नाराज़ ना हो, क्योंकि हम वैल्यू करते हैं भारत के साथ हमारे जो भी रिलेशनशिप्स।
तो मरियम मैडम ने ट्वीट डिलीट कर दिया।
Shiuna deleted the post after a severe backlash because the Indians, obviously on Twitter, they got after her and they flogged her left, right and center. She got a smacking, a slap of a lifetime.
Maldives है ना जो बातें करता था, घुटनों पे झुक गया ना।
और इसके बाद एक और ट्वीट किया जिसमें उन्होंने भारत से माफी मांगी।
मालदीव्स ने इंडिया से ये रिक्वेस्ट की थी कि हमें जो है बताया था कि हम बड़े मुश्किल में हैं, मालदीव्स बड़ा मुश्किल में था, उसको फूड की जरूरत थी, वहां पर फूड आइटम्स की कमी हो गई थी।
पहले भी मरियम बदतमीजी कर चुकी हैं, डेरोगेटरी रिमार्क्स पास कर चुकी हैं, अब दोबारा से ऐसा हुआ है, क्या भारत को एड रोक देनी चाहिए मालदीव?
अगर इतना ही इंडिया आउट करना है तो नहीं लेते भारत से, बोल देते कि 700 करोड़ का फंड भी नहीं चाहिए।
खबर सामने आ रही है वो ये आ रही है कि प्रो चाइना की पार्टी, मुइज़ू की पार्टी की एक पॉलिटिशियन जिनका नाम है मरियम, उन्होंने ट्विटर पर काफ़ी डेरोगेटरी रिमार्क्स पास किए, ऑपोजिशन पार्टी को टारगेट करते हुए, भारत के झंडे की डिसरिस्पेक्ट करते हुए जब उनको बहुत ज़्यादा हेट मिलना शुरू हुई, उन्होंने उस पोस्ट को डिलीट किया, माफ़ी मांगी, बोला कि अगर सेंटिमेंट्स हर्ट हुए हैं भारत के तो मैं माफ़ी चाहती हूँ, दोबारा मैं ख्याल रखूँगी कि मेरे कॉन्टेंट से कहीं भारत के जज्बातों को ठेस ना पहुँचे, कहीं भारत नाराज़ ना हो, क्योंकि हम वैल्यू करते हैं भारत के साथ हमारे जो भी रिलेशनशिप्स हैं।
मालदीव की आपने बात की है तो जाहिर सी बात है भाई, उन्होंने अगर ये पोस्ट जो है वो डिलीट कर दी है, उन्हें पहले डिलीट करने से पहले सोच समझ के पोस्ट लगानी चाहिए थी कि हम, हम लोगों में कितनी पावर है। और हम
हम लोग उस कंट्री के बारे में बात कर रहे हैं जिन्होंने हमें पाला है।
देखिए, पालने की पालना तो सिर्फ एक खुदा नहीं होता है, ये तो एक वसीले होते हैं। आज अगर इंडिया डेवलप है तो कल को अल्लाह करे मालदीव भी डेवलप हो, पाकिस्तान भी डेवलप हो, जैसे बांग्लादेश डेवलप हो गया।
लेकिन ये बात तो माननी पड़ेगी, हिस्ट्री उठा के देख ले, हिस्ट्री से लेकर अब तक देख ले, मालदीव्स में वो कौन सा मंसूबा है जिसको भारत ने ना बनाया हो?
देखिए, मैंने अपने इंटरव्यू में पहले भी आपको बोला था कि इंडिया जो है ना एक एशियन टाइगर बन चुका, ठीक हो गया। उनकी इकोनॉमी की बात करें, उनका ग्रोथ रेट देखें, उनकी जीडीपी देखें कैसे ग्रो कर रही है, वो कैसे जो है हाई लेवल पे जाते जा रहे हैं। देखें जी, पावर होती है दो तरफा, फर्स्ट ऑफ ऑल देखा जाए तो narendra modi अकेले कुछ भी नहीं है। उन्होंने अपनी जो है अवाम को अपने साथ रखा, फिर उनकी पावर ज़्यादा बन गई। क्योंकि कोई सा भी लीडर होता है ना, वो पहले अवाम को कुछ दिखाता है, कुछ जो है ना अपनी कारकर्दगी दिखाती है, दिखाता है, फिर जो है अवाम उसकी तरफ मायल होती है। मैं कहता हूँ कि बड़ा अच्छा इकदाम है। हमने पहले भी देखा कि narendra modi जो थे उन्होंने भी बाइकाट किया, उनकी एक कॉल थी और उधर की आवाम ने जो है मालदीव का टोटल बाइकाट किया और मालदीव को मुंह से चने चबाने पड़ गए। मालदीव ने सोचा यार मैं अब रुख करूँगा चाइना का, और जब चाइना ने ऑफर कराई ना कि आप हमारी तरफ आओ, क्योंकि जब चाइना की तरफ मालदीव गया तो जब चाइना ने देखा कि भाई इसके पल्ले ही कुछ नहीं है भाई, तो चाइना ने भी उन्हें किक करा दी। तो मालदीव हमेशा की तरह भारत के पास गया।
इस चेहरे को पहचान रहे हैं आप? गौर से देखिए तो शायद याद आ जाए, ये मालदीव्स की वही फॉर्मर मिनिस्टर मरियम शिउना है जिसे pm modi के बारे में डेरोगेटरी comments करने पर सस्पेंड कर दिया गया था। लेकिन इस सस्पेंशन का मरियम पर रत्ती भर भी असर नहीं पड़ा। मरियम ने एक बार फिर भारत के खिलाफ अपमानजनक ट्वीट किया है। देखिए, यह है मरियम का ताजा तरीन ट्वीट। इस ट्वीट में मरियम ने अपोजिशन पार्टी एमडीपी को टारगेट करने की कोशिश की है, लेकिन असल में उन्होंने टारगेट भारत को किया है। इस ट्वीट में डाली गई तस्वीर को गौर से देखिए। इसमें एमडीपी के लोगों में भारत के झंडे अशोक चक्र से रिप्लेस कर दिया गया है। इतना ही नहीं, इस तस्वीर में नीचे की तरफ भारत की रूलिंग पार्टी बीजेपी का भी सिंबल डाला गया है। दोस्तों, सवाल उठता है कि मरियम ने ये मॉक्ड फोटो क्यों पोस्ट की? इस पोस्ट का असल मतलब क्या है? असल में मालदीव्स में इसी महीने मजलिस यानी मालदीवियन पार्लियामेंट के इलेक्शन होने हैं और इस इलेक्शन में मुइज़ु की पीपल्स नेशनल कांग्रेस की हालत खराब है, जबकि एमडीपी की जीत के संकेत मिल रहे हैं। इसी वजह से मालदीव्स में एक बार फिर इंडिया आउट का खेल खेला जा रहा है और ये ट्वीट इसी वजह से किया गया है। मालदीव्स में 21 अप्रैल को पार्लियामेंट्री इलेक्शन के लिए वोटिंग होनी है। सारी पार्टियां चुनावी मैदान में हैं, लेकिन टक्कर प्रेसिडेंट मुइज़ु की पीपल्स नेशनल कांग्रेस और फॉर्मर प्रेसिडेंट इब्राहिम मोहम्मद सोलेह की पार्टी एमडीपी के बीच है। मुइज़ु के राष्ट्रपति बनने के बाद भी एमडीपी ने उनकी पार्टी पीएनसी को जबरदस्त झटका इसी साल जनवरी में दिया था। तब एमडीपी ने माले के मेयर का चुनाव जीत लिया था। आपको पता है कि खुद मुइज़ु जो हैं वो माले के मेयर रह चुके हैं। ये सीट पीएनसी के साथ साथ पर्सनली मुइज़ु के लिए प्रतिष्ठा वाली सीट थी, लेकिन एमडीपी ने उसे यहां बुरी तरह से हरा दिया था। इसी वजह से मुइज़ु और उनकी पार्टी जानती है कि पार्लियामेंट्री इलेक्शंस में भी एमडीपी से लड़ना आसान नहीं है। एमडीपी को हराने के लिए और अपनी जीत तय करने के लिए मुइज़ु की पार्टी एक बार फिर प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जैसा एंटी इंडिया सेंटिमेंट भड़काने की कोशिश कर रही है। इस बात में कोई दो राय नहीं कि मोहम्मद सालेह की गवर्नमेंट के भारत के साथ संबंध अच्छे थे। तभी जब माले में एमडीपी ने मेयर का इलेक्शन जीता तो मीडिया ने इसे प्रो इंडिया पार्टी की जीत बताया।
मुइज्जू की पार्टी के नेता और सस्पेंडेड मिनिस्टर मरियम शिउना ने इसी वजह से एमडीपी को भारत के साथ जोड़कर मॉक्ड पिक्चर पोस्ट की और यह मैसेज देने की कोशिश की कि एमडीपी प्रो इंडियन है। अब आपको एमडीपी के इलेक्शन कैंपेन की वो तस्वीर दिखाता हूं जो ओरिजिनल है, यानी कि असली है, और जिसे मरियम ने जिसमें छेड़छाड़ करके पोस्ट कर दिया ट्विटर पर। देखिए, ये है वो एमडीपी के इलेक्शन कैंपेन का सही वाला मैसेज। इसमें चुनाव में एमडीपी को वोट देने की अपील की गई है। अब इन दोनों तस्वीरों को एक साथ देखिए। पहली तस्वीर एमडीपी की असली तस्वीर है, जबकि दूसरी वो फेक तस्वीर है जिसे मोइजू की सस्पेंडेड मिनिस्टर ने पोस्ट किया है। बहुत आसानी से आपके सामने सारी बातें साफ हो जाएंगी। देखिए, एमडीपी के लोगों में एक बड़ा सा कंपास है जिसके नॉर्थ में पार्टी का सिंबल तराजू है, बीच में वोटिंग के लिए मैसेज है और नीचे एमडीपी का लोगो और नाम है। लेकिन जो तस्वीर मरियम शिउना ने पोस्ट की है उसमें बड़ी चालाकी से कंपास के बदले भारत के अशोक चक्र को फिट कर दिया गया है। इसके साथ ही नीचे की तरफ एमडीपी के लोगो और नाम से पहले बीजेपी का लोगो और नाम लिख दिया गया है। इस पर बवाल तो मचना तय था। मालदीव्स के ही विपक्षी दल ने मरियम के इस ट्वीट पर सवाल उठाने शुरू कर दिए। मामला बढ़ा तो मरियम मैडम ने ट्वीट डिलीट कर दिया और इसके बाद एक और ट्वीट किया जिसमें उन्होंने भारत से माफी मांगी।
इस ट्वीट को देखिए दोस्तों, ये भी उन्हीं मरियम शिउना का ट्वीट है। इसमें उन्होंने अपने पहले के ट्वीट का जिक्र किया है और अपने लिखे गए पोस्ट के बारे में माफी मांगी है। उन्होंने लिखा है कि मुझे बताया गया कि एमडीपी का चिन्ह भारत के झंडे से मेल खाता है। मैं ये साफ करना चाहती हूं कि यह अनजाने में हुआ और इसके कारण हुई गलतफहमी के लिए मुझे सचमुच में खेद है। उन्होंने आगे लिखा कि मालदीव्स भारत के साथ अपने संबंधों और आपसी सम्मान को बहुत महत्व देता है। आगे से मैं इस तरह की गलतियों को रोकने के लिए शेयर करने वाले कंटेंट को वेरीफाई करने में ज्यादा सतर्कता बरतूंगी।
लेकिन क्या मरियम का भारत को डिफेम करने वाले ट्वीट को डिलीट करना और माफी मांगने का एक ट्वीट लिखना काफी है?